ओम सिरी गने सायनम दोस्तू एश्टू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक श्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अठारा अगस्त गुरुवार के रासी फल के बारे में कीह दिन तरकराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकाववा धन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छी खबर मिलने के भी आज आपके लिए अने को योग बन रहे हैं उच्छ पदादिकारी और बजोर्ग वर्ग की किरपा दरष्टी आपके उपर रहेगी सभी काम सरलता से संपन होते हुए आज आपको प्रातीत होंगे साथी साथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्मपूर कार्रे बहतरिन तरीके से पूर्ण करेंगे जिससे आपको काफी राहत महसूस होगी किसी नजदी की रिस्तेदार का घर में आगमन और हास परियास में समय व्यतित होना घर के माहुल को काफी खुसनुमा बना कर रखेगा अपने परिवार में ववस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो वाके में काबिल तारीफ हैं इससे घर में अनुसासित माहुल रहेगा और बच्चवी अपनी पढ़ाय की ओर एकागरचित रह पाएंगे आज रोजमरा की जिंदिगी से कुछ हटकर नया करने की सोचें इससे आपकी मानसिक और साररिक ठकान दूर होगी और एक नई उरजा का प्रभाब अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से संबंदित महत्वपूर्ण निर्ने लेने के लिए आज के दिन आपके लिए बहुती उत्तम है दोस्तों आज का समय आपके लिए कुछ शकार अत्मक उपलब्यां लेकर आ सकता है अपने महत्वपूर्ण कार को निवटाने में अपनी आज आप पूरी उरजा लगें आपके प्रियास अवस्थे ही सफल होंगे धर्म कर्म के प्रती अस्ता रहेगी दिल की अपेक्षा दिमाग से आज आप निर्णे ले भावुकता में आकर आपके निर्णे गलत हो सकते हैं शेर मार्केट और रिस्क संबंदित कारों में आपके लिए लाबदाएक परिस्थेतियां आज उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तो परिवारिक इस्तियां आज तनाव पूर्ण हो सकती हैं परिवार में एक दूसरे के साथ ताल मेल का आभाव हो सकता है अनावशक बातों को लेकर विवाद उत्पन होने की भी आज संभावना पाई जाती हैं किसी तरह के मन में भ्रहम उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती हैं साथ साथ बच्चों की किसी नकार अत्मक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भावना उत्पन हो सकती है परंतु उनकी गलतियों को दोस्ताना पूर तरीके से ठीक करनी की आप कोशिस करें इस से इस्तिती में जल्द ही सुधार आ जाएगा साथ साथ आप किसी पर विश्वास करने से पहले सभी पहलू पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाप भी सिर्फ समय की बरवादी ही कराएगा दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हाथ में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है अपनी बाणी और जिद्धी स्वभाव को नियंत रुत रखे मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फहमी आज उत्पन हो सकती है किसी भी परिस्तितियों को सांतिपूर्ण तरीके से समझाएं गुस्सा करना समस्याओं को और बढ़ाएगा इसलिए अपने गुस्से पर थोड़ा सयम रखे साथ ही साथ दोस्तों कोई भी कार्य करने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार करना आती आवश्षक है बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तों आज के दिन आपका जीवन साथी आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिससे आपके रिष्टे में शकारतमक बदलाग आएंगी आपके प्रेम जीवन में चली आ रह समस्याएं खुद पे खुद अज समाप्त हो जाएंगी जह दोस्तों जीवन साथी का सकारतमक सयोग आपको आत्म बल और आत्म विश्वास प्रदान करेगा आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प् वारिक माहौल खुसनमा रहेगा किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुखद यादें ताज आँगी दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवस्चे ही लाब उठाना चाहिए दोस्तों बात कर लेते ह आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों कारेच छित्र में आपकी निगरानी अती आवश्चक है क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाई से महत पकूर्ण ओर्डर आपके हाथ से निकल सकते हैं नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी धहरे बनाकर रखना आवश् सकता है शहयोगियों और कर्मचारियों की गतिविद्यों को नजर अंदाज ना करें आपके पीट पीछे आपको कोई नुक्सान पहुंचाने की कोशिश कर सकता है शाजेदारी के व्यवसाय में पार दर्सिता रखना आपके लिए अतियावशक है किसी भी प्रकार के एनेत कारे को करने से बचें क्योंकि इसका दूस प्रिभाब आपके मान सम्मान पर बढ़ सकता है साथ साथ किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप ना करें तो आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो साथ साथ कारे छेत्र में चली आ रही किसी भी प्रकार के दिक्कत को भ क्योंकि गुस्से और आवेस में आने से परिस्तियां और बिगड सकती हैं अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक इस्तिती सामान ने बना कर रखें दोस्तो साथ साथ आज का दिन मार्केटिंग सम्मधित कार रहें और बाहरी गतिविदियों में व्यतित होगा नोक का स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आज आपको एशिडुटी और गैस की समस्या उत्पन हो सकती है ऐसे में अपने कान पान में आपको शैयम बना कर रखने की आवशकता है दोस्तो साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, सुवस्त रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तो आज आप इश्नान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री हरी विश्नुजी का दक्षनावरती संख में जल भरकर अभिशेक करें जा दोस्तो इस प्रकार अभिशेक करने से भगवान श्री हरी विश्नुजी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको सीख रही सुब फलोग की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनती चले जाएंगे दोस्तो भगवान शरी हरी विश्णो जी का सिरवाद आपको प्राप्त हो शक्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश शरी हरी विश्णो अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद